यह एक एपल का प्रोडेक्ट है मैं ना यह भी आई-पैड जेनरेशन जब टेस्ट कर रहा था कुछ चीजे टेस्ट करिए जो कि मैं आपको शेर करूंगा आपको यह लगेगा कि एपल ने यह प्रोडेक्ट लोंच क्यों किया माला बुरा नहीं है बहुत अच्छा अफ्ग् अब बात करते हैं इसकी लास्ट टाइम आई-पैड नाइन्थ जेनरेशन याद होगा आपको यह वाली जो सीरीज है इनकी यह सबसे ज्यादा मतलब वैल्लू फॉर मनी में चली जाती है 30,000 के आस पास आता था क्योंकि आपको पता कि 30,000 से नीचे वाई Android में कुछ किया लोंग टर्म में ऐसे मतलब जिस पर ज्यादा यूज किया जा सके रिलाइबल हो सके आप तो वहाँ पर आई-पैड की मैं हमेशा तारीफ करता है हूं बट अगर आपका बजट तक है तबी उसके बाद फिर बहुत सारे आई-पैड आते थे बस फरक यह था कि उसमें से अभी भी आई-पोन में आता है यहां पर टाइप सी एड़ दिया गया है लेकिन यहीं इसकी अच्छाई भी हो बुराई भी बिताता हूं क्यों कैमरा यहां पर इंप्रूफ कर दिया गया है जो की प्रैक्टिकली फील भी होता है डिजाइन को बहतर कर दिया गया जो कि देखके लगता है भाई पहले वाला देखा ही था आपने अभी के देट में अगर बात करें तो यह आई-पैड एयर वगारा जो सीरीज आती है उससे मैच करता हुआ है यह होम बटन भी अटाय जा चुका है अभी आ चुका है फिजिकल फिंगर पिंट स्कैनर उपर की साइ बेसिकली मोडन सा स्टायलिस ता दिखता अभी यह आई-पैड पहले थर्टीन था अभी एफोर्टीन बायो निक है तो इसका मतलब परफोर्मेंस भी काफी बढ़िया होने वाला है एक और चीज काफी सही कर दिया गया कैमरा पोजिशन अभी आप फाइनली लैंड्सकेप मोड में वीडियो कॉलिंग कर सकते हो तो अभी यह ज्यादा सही पोजिशन पर आ चुका है यह इसकी वीडियो कॉलिटी है और मुझे लगता आई-पैड से कभी शिकायत रही है ओनलाइन मेटिंग चैटिंग वीडियो कॉलिंग सब चीजों से और यह में कैमरे से वीडिय और के तक वीडियो शूट कर सकता है लाकि यह सब नोट्स लेने वीडियो करने के लिए होते हैं अपना का में बढ़िया करता है इस आई-पैड में फ्लैश नहीं मिलता जो की होता तो बढ़िया ता पीछे साइड और साथ में जरूरी बात यह बताने थी कॉमेंट सेक्श फाइब जी को सपोर्ट निकरता तेंथ जनरेशन आपका फाइब जी भी सपोर्ट करेगा फ्यूचर में तो इतने सारे मेजर अपग्रेट्स है अगर आप देखोगे और मैं को चीज देख रहा था यहां पर अगर एपल की वेबसाइट पर जाके देखते हम लोग सो यहां पर अभी देखोगे सबसे एडवांस वाला इनका आइपैड प्रो है जाईजी बात है एटी टू थाउजन का है फिर आइपैड एयर है जो कि 60 थाउजन का मिल रहा है आइपैड 10 जनरेशन जिसके हम बात कर रहे है यह 45 थाउजन का है और आइपैड 9 जनरेशन 34 थाउजन और आइपैड मिनी 50 थाउजन यह ओफिशली शो कर रहे है यह आइपैड एयर फॉर्स जनरेशन नहीं है आइपैड प्रो भी जो मन वाला था वो भी शो नहीं कर रहे है एक चीज़ आपने और नोटिस किया कि है इसका प्राइस बढ़ चुके है यह आइपैड के सारे और स अब ग्रेट के साथ इसमें 128 जीवी मिनिममम सुरू कर देना चाहिए तो ओवर और ऑल इस आइपड के साथ एक स्टोरी जा चुकी है कि यह एक बजट आइपैड है बजट लिस्त तो आप इसे बाहर निकाल दो जैसी बज़ेट लिस्त से बाहर निकला ना ज्यादा बैटर समझूंगा अब बतातों क्यों रीजन सबसे पहले यह देखने बहुत मज़ा आता है कि इसके अंदर टाइप सी दिया हुआ है वाव बहुत सही है क्योंकि इसकी मदद से हम डारेक्ट आप अपना नॉर्मल चार्जर से चार्ज कर सकते हो या फिर जैसे कोई भी एससडी य इसका 45,000 याद रखिएगा जो भी मैंने प्राइज बतायो 3000 का HDFC काड डिसकाउंट मिलता है जो कि मैंने भी लिया है कंसिदरिंग प्राइज इसके अंदर जो टाइप सी दिया ना यह जिस प्राइज पर आ रहा है यह जो जनरेशन दिया ना टाइप सी का एपन ले इसके एक बार खुद स्पीड देखो यहाँ पर आईपैड प्रो सिप कंपेरिशन के लिए दिखा रहा हो उसका प्राइज डेफिनेटली ज्यादा है स्पीड चेक करने के लिए एक्स्टर्नेल से हम लोग 8.4 जीवी के असपास यानि कि लगबग 8.5 जीवी कोपी करने जा रहे ह यहाँ पर आईपैड प्रो लेता है 15-20 सेकिंड आईपैड एयर फिफ्ट जेनरेशन वाला इसको लगता है ओल्मोर्स 40-45 सेकिंड और यहीं पर आपको यह डिफ्रेंस एकदम से इतना ज्यादा हो जाता है आईपैड 10 जेनरेशन के साथ जो की है आपका चार मिनेट लगता है इतना बड़ा गैप नहीं होना चाहिए था यह आपको डे टुड लाइफ में कई जगा फील करेगा अगर आप क्योंकि 64 जीवी सिर्फ इंटर्नला इसकी अगर प्रोडेक्टिविटी वाला काम है सिर्फ मल्टिमीडिया कंजम्शन नहीं है या फिर सिर्फ ओनलाइन वी है बाट वह भी स्लो काम करती है तो अगर जो कोई एडिट करना चाहेगा इस से जल्दी अल्दी में थोड़ा अच्छी जो लोग करते हैं क्योंकि आइपड बगारा से काफी लोग भाई एडिटिंग करते हैं वहाँ पर फिर आपको लगेगा हाँ या कुछ कॉपी कर रहा पर पास और इसी का सपोर्ट होना चाहिए था इसमें कितना असान होता ना फ्याहस रखना यह चार्ज ओने लगे था फिरवह यह काम करना था आप करते लगा देटें चार्ज Empress पर्ट नहीं होगा क्यूंकि यह से ईपलपनलेनी सिल लेनी पड़ेग Совे से लंग आब यहाइ आपको लगे मैं मजाक उड़ा रहा हूं बट प्राइस सोचो ना आप एपल पैंसिल का प्राइस और एड कर लो पोर्ट दिया है उसमें स्पीड भी कम दे दी रेट से मुझे शिकायत नहीं अगर यह दो चीज़े सही कर देते ना विकोज मैंने फिर का आईपैड परफोर्मेंस के लिए जाना जाते हैं बहुत सारी अच्छी चीज़े होती हैं सौफ्टर के लिए जाना जाते हैं परफोर्मेंस और सौफ्टर के मामलें यह भी पीछे नहीं है आपको यहां पर बढ़ियां मस्त फार्स पर्फोर्मेंस मिलेगे आप गेमिंग भी अच्छी कर सकते हो आप अपने सारे प्रोट्ट्ट्व काम कर सकते हो वह सम्मिलेगा तो परफोर्मेंस वगर अच्छा है कि नियाद रखना कुछ चीज़ों में यह जैसे मुझे दिखा यहां पर अभी भी स्टैक फीचर नहीं है नए आइपाइड ओस में आया था ना अलग से और बस comparison नहीं सिर्फ colors के लिए दिखा रहा हूँ आपको कि हां यहां पर इसमें colors में भी वही नॉर्मली ठीक लगए आपको लेकिन जैसे आइपाइड फिफ जनरेशन वाला साइड बैसाइड दिखाऊ तो आइपाइड फिफ जनरेशन के डिस्प्ले जादा बैटर कलर शो क रखती थी क्योंकि हमारे पास अगर यहां तो option नहीं होते हैं हमारे पास हमें पता है हम लोग 45,000 इंवेस्ट कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत manage करके offer वगारा में आईपैड भी सस्ते होते हैं थोड़ा wait करके आप second generation pencil सपोर्ट करने वाला आईपैड लीजे कोई भी अगर आपको लिए value for money प्रोट चाहिए तो सीधा लीजे ना आईपैड 9 generation यह करके मुझे समझ नहीं आया एपल ने बिजनस पॉइंट व व्यू से 30,000 से लेके 80,000 के असपास एक एक आईपैड लाके रख दिये कि आप कोई ना कोई तो लोग है यह वाला मुझे थोड़ा sensible नही तो मेरा कोई हेट नहीं था इस प्रोट के लिए मैंने बाग की आईपैड के तारीफ भी करी पूरी वीडियो में लेकिन आप भाई नहीं पसंद आया मुझे sensible नहीं लेगा तो बता दिया आपको आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब करिए मैं मिलता ह आपसे एकली वीडियो में